नमस्कार, News Observer के खास कारिकरम विशेश में आपका हार्दिक स्वागत है। फिर बंदक बना लिया है। वहीं दूसरी और कॉंग्रेस पर ये आरोप लगाए जा रहे हैं कि ये सब किया धरा इनकी आपसी लड़ाई है और वो भी जिसको कहें राज्य सभा की सीट हत्याना है कुछ लोगों को उसके लिए लड़ाई बर्चस्पी चल रही है। और उसमे इतने अजीबों गरीब हैं कि जो चाल चली गई वो किसकी तरफ पास हुई है कहां फेल हुई है इसे अब समझना बहुत जरूरी हो गया है। और इस चर्चा की आज हम शुरुआत करेंगे और उसमें जो भाग लेंगे महमान सबसे पहले उनका परिचर बीजेपी से बीज पत्रकार के रूप में अपनी विशलेश रात पक टिपणी देंगे सदीश सकसेनाजी। आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत। सबसे पहला सवाल राम पाइंडे जी आपसे। आपकी सरकार बहुत अच्छी चल रही थी। सब कुछ अच्छा ही अच्छा हो रहा था। य अच्छानक क्या हुआ कि ये दस लोग जो है वो जिन्होंने ये सुर्खियां बना दी कि सरकार आस्थिर होने वाली है आपकी पूरी सरकार को इदर अदर भागना पड़ा कई मंतरी उनको समझाने गए ये है क्या मसला पहले हम आप से समझना चाहेंगे। ये सब अच्छा के पास है सरकार बनाने के लिए 115 की जरूर तो जो बार बार अल्फमत बोला जाता है वो भी कॉंग्रेस के लिए गलत है और इन्होंने कई बार प्रयास किया पहली बार शिवराज जी ने का कि हम सरकार बनाएंगे तो बहुमत इखटा नहीं कर पाए तो फिर राजपाल जी चार वार सावित कर चुके कि हमारे पास बहुमत है लेकिन बहाती जंता पाटी पहले दिन से ही अपने सड़यंत्र जो है उसके हमीशा से चले आ रहे हैं जैसे करनाटक में जो किया था 15-17 बिदायकों को खरीदा था बुवा में खरीदा था तो ये अपने सड़यंत्रों मे पहले दिन से ही लगी हुई है और आज भी इसलिए ये प्रूफ मिलते हैं कि हर्याना में बीजेपी की सरकार है विदायकों को सबको वहां फाइट सारोटल में बंद किया गया जब हमारे वरिष्ट नेता हर्याना पहुंचे विदायकों को लेने के लिए तो कुछ विदाय को लेने के लिए गए तो वहां के लोगों ने हाता पाई की और उनको कोशिश की कि यह बिदाय कि यहां से ना जाए नरूत तो मिस्रा जी के वीडियो और आडियो वायरल चली रहे हैं कि सामने कि जो आनंद राय का आप बात कर रहे हैं यह फर्जी वीडियो है और वो जी बात वहिसे मैं कि दूRL जास तो आपको उसे खुछ Carroll किया मालें मुए धिकर आने में कि समझती या आपको भी पता जबास समय आतीि आप मुझे ये बताईएगा कि ये फ़र्जी वीडियो एक सुनियोजित रणीती के तहट सामने आता है ये जो चार विदायक अभी तक आपके नहीं आए हैं अगर आप इंटेक्ट हैं आप के रहें कि हम बहुत अच्छा काम कर रहे हैं हमारे विदायक विकाऊ नहीं है तो आपको लग्जित होना पड़े हैं यहां चंगु-मंगु टाइप के लोग नहीं पैठते हैं अपने खरीदे सब करें उसके पाद आप क्या हुआ हार गए ना तो पाटी ना हार जीत से कुछ नहीं होता है जीत तो रावण की भी होती थी ती अरे वाई लेकर रावण राम सुली जी पाइंडे जी अगर आपका भी रावण जैसा सामराज जे तो मैं यह पूछ रहा हूं कि आप आगे का सवाल सुदिए विवेक तनका जी यह क्यों कह रहे हैं कि हमारे यहां लोगों में असंतोष तो है और अगर समय से यह असंतोष तो है कहा है कि अधिक्षा तो तरह आते क्यों कर रहे हैं तो पता है अगरे बाइस आप जैसे पर नहीं पाइंडे जी जिए पर रहिए विशे पर रहिए मुझे इस सवाल का जवाब कि विवेक तनका ने यह कहा है कि असंतोष है तक तक नहीं पेले तो यह बताईए कि को यह गलत प्रभाट करते हो चलो सिंदिया जी क्यों बोल रहा है कि ऐसी सरकार को तो रहना ही नहीं चाहिए उन्हें इस सरकार का क्या मतलब जो काम नहीं कर रही जन्ता का तो उन्होंने कहां बोला है अगया वह यह जो सब कुछ गढ़ा गया है ये क्या कॉंग्रेस की ही जिसको कहें तुरप चाल थी कि जिससे ठेंकें बीजेपी के लोग उसमें फस जाएं और फिर एक नया बखेडा खड़ा हो ये था क्या पूरा मामला देखिए मानि दिगविजय सिंधी संशे था उनके मन में कि शायर उनका टिकेट के विजाय वो एक वहना कि बेचारे नादान तो नहीं है अब उस सीनियर है उनको आपने मंति मंदल में लिया नहीं वो बार बार अपना विरूद अलग अलग बयानों में अलग अलग जगह पे दे चुके हैं और उसके बाद भी उनकी अगर सुनवाई ना उनकी मंत्री जी अपने पहले तो ख़वरी है थी कि तीन मुख्य मंत्री हैं ती को इजय सिंग जी कमलाग जी और सिंधिया जी अब एक कुवा आप के दो कि जो अगर उतर ना तो उतर जाओ तरक पर तो आखिर कहीं ना कहीं आपको बैटके अपनी समर्स से आकासना बादान करना आप के पी सिंग्ष बहुत सीनियर विधायक रहे हैं आपके विसा हूलाल सिंग्ष बहुत सीनियर विधायक हैं तो आखिर मैं यह नहीं कह रहा हूं और आप कई फर्स टाइमर सेकिंड टाइमर को आपने सब को कैबिनेट One Tree ते दिया फिर क्या उमंग सिंगार जी क्छुल ट्वीट कर रहे हैं अब माननी है राम पांडे जी सब को गाली ने बीजेपी को देना उनका दिकारी है पर चीज ने राके आपनी उच्छोरं गाली दे अब ये तो इत्यास में लिखा है ये जो ड्रामा हुआ है पॉलिटिकल तो ये ड्रामे में क्या लगता आपको क्या बी कि इसमें दूसरे गुट के लोग नजर नहीं आ रहे हैं जैसे सिंधिया गुट का कोई भी व्यक्ति विधायकों को मनाने नहीं गया है ना उनको पकड़के ला रहा है कमलनात गुट के भी अगर सही से देखा जाए तो एक आदमी महां रात को नहीं पहुँचा तो ये क्य दिखाता है कि काली दिविजय सिंग खुठके ही लोग इसमें इन्वॉल्व थे या वो一 लोग कर रहे हैं जो आदि की बेशिकली क्लियर तु मनानी दिविजय सिंग्र कामलाज जी को छो ज़्यादा फरक पड़ता हृता है मुखमंति रही ना रही और उसी हिसाब से वो मानिये मंत्रियों को विधायकों को भी उतनी ही इंपॉर्टेंस देते हैं जितनी हो जो रह समझते हैं अब प्रॉलम क्या है कि मानि इद्धिविजे सिंगी के बारे में हाई कमांड में जो भी हो मुझे तो नहीं मालूम पर दो सीट जीटना है तो वो ये दिखा रहे थे अगर दायबाय भी हुए तो एक सीट कि दरुज़ा करवा देगा अज उनका ट्वीट आया है कि ये जो कुछ पॉलिटिकल ड्रामा है ये राज्यसभा की लडाई है कांग्रेस के दो नेताओं और बाकी सब आप अच्छे से जानते हैं कि ये क्यों बुरा है इसका क्या मतलब निकाला जाए मैं इस बात पर आता हूँ अभी जो इनके शरत कॉल है इनके विखाए इनों आप अपने जो सवाल पूछ रहा हूं वे आप फिर बो बोलेंगे तो फिर आपको लाइन नहीं मैं उस पर भी आपना शरत कॉल नारा इंतर पार्टी ने का कहा है जी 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 तो उन्होंने जो क केवल मत्देश का ही नहीं है गोगा का भी है करनाटक का भी हमेशा यह उमंग सिंगार ने पहले भी दिखविजय सिंग जी पर आरोब लगाए थे और बहुत गंभीर किस्म के आरोब लगाए आप जाज भी कराई आप कुछ नहीं कर पाए उनका आपने का कि अनुशाशनी निता फलाना ठिकाना अनुशाशनी निता वगेरा पर आज का जो ट्वीट है बहुत मैत्पून इसलिए हो जाता है कि राज्य सभा की सीटों की लड़ाई जो चल रही है क्या यह वाकई इस हद तक गिर गई है कि उसके चकर में आपकी सरकार्दा पे लग रही है नहीं तो प्रदेश को लूट लिया प्रदेश को लूट लिया यह वह हमारी पार्टी की अंदर की बात है हम किसी के बारे में यहम बैट के बात दूर कर लेंगे आज जो ट्वीट किया है मैं उसका अर्थ पूछ रहा हूं आपसे दर्शक जानना चाहरा है आप प्रवक्ता है कि बदलब परदा डालने का नहीं अब लश्विकान सर्माजी को मैं चाहूं तो कल जेल भेज़ू तो कि हम लश्विकान सर्माजी की बात को प्रमुक्ता से जोड़ना मेरी प्रवक्ता रही है मैं आप से टूइट का पूछ आपके ने इन यह आप से लक्षमर्ण सींग का पूछा आप नहीं तो ऑना प्यक्तियों के लिए बात करने लिए तो यतने सारे जो कांग्रेस में हैं वो आपकी विचार्धारा से सहमत नहीं है ऐसा आ ले कि शांत हो जाए कि यह कॉंग्रेस का यह जो जिसको करें ड्रामा था कि यह वाकई एक्सपोज हो गया है और इनी के नेता जो है वह बर चाल कर बयान दे रहे हैं यह क्या दरशाता है अब चुकि यह तो प्रवक्ता इनके बश्की है नहीं पर यह बड़े-बड़े नेता जो दे रहे हैं विवेक तंका हो चाहे लाक्षमन थिंगी हो मंग सिंगा यह क्या दिखाना चाह रहे हैं सब दो यहां से सीटे हैं कांग्रेस की पास उसकी जुगारत हो रहा है अब उसके लिए सारा का सारा यह किया जा रहा है यह पूरा प्लांटर तरीके इस बात को भी समय लिए आपके मुंति प्रदेश में अगर सरकार कांग्रेस की है चीफ प्रिस्तर कांग्रेस का भी हो जब कांग्रेस का मुखमंत्री होगा तो उसके पास आए भी इंडिरीजेस भी होती है प्रदेश को नहीं मालूब क्या बात है यह क्या मुवमेंट चल रहा है इस सब चीजे हैं और कल कल दो दो प्लैन एरपोर्ट पर खड़े रहे वह जो सब आम आद्वी हमको दिखाएं दे रहे तो उनको नहीं दिखाएं दे रहे थे कि यह दो प्लैन किसके लिए आए हैं प्रति पक्षें को उस पर लगा सकते हैं कि बीजेपी की कि किसे में लें लें या किस ने का कि हमार साथ चलिए हम लेके जा रहा हैं आपको एमाही सरकार बन यह यह सिर्फ आरोप प्रतियोप के वेयुबर और यह जो चोड़े होटे लोगें की फेला हुए बाते हैं भुबाजी एक अब कांग्रेस में लड़ाई बर्चस्त की चल रही है कि मैं राज सवाम चला जाओं में राज सवाम चला जाओं कुछ मिला कि यह है और उससे क्या है आम पब्लिक को और अधिगारी वर को तो हम कर से सस्पेद मेना को है साला मत प्रदेश के अंदर सरकार गई तब सरकार जी तीन में शायद मुख्मान जी चर्चा करें के मीडिया से बाद भी तनका का यह जो बयान आया है कि साब असंतोश है हमारे और अगर आम सुनेंगे नहीं तो असंतोश बढ़ना ता है उन्होंने यह भी का अगर अध्यक्ष होता परमनेट तो शायद यह नौबत ना बन टी इसके पीछे क्या लेकि ने लीति की ये बाद ने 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 ना इंटık अब गई आद शेी ये वाट मांचिंगार जी ने भी और यह विझेए बिवाद जी और यह बाजिट इसह भार करता है करता है करता है करता है करता हुंच क्या रही है यो करता चुन कि यह जो लापता हुए हैं लोग उसमें दूसरे गुटों के लोग नहीं ज्यादातर वो लोग हैं जो दिगविजे सिंग समर्थके और अगर दिगविजे सिंग जी की मद्विदेश सरकार में चल रही है तो यह किटनेप कैसे हो जाएंगे सब के समाद नहीं होता था किटन समझिया किटनेप का मता होता है अंग्री शब्दे उसका इंदी अगर कहेंगे अपरन अपने मद्य परदेश में आईपीसी इंडियन पिलार कोट है अगर किसी बच्ची का भी अपरन होता है तो उसकी एफाया होती है और पर इस बेक्शन में आ जाती है और अपने तवाम कि संध्यावे लोग चुनते मद्दान करते हैं तो मताताओं ने जिनकों चुनके भीड़ा उनका अपरन हो जाए और राज सरकार जो है वह अपने घर में सोती रहे और वह स्टेट की सीमा से बहार निकलता है यह तो इच्छा से इच्छा से कहा हूं या एक प्रांगत है का यह हो सकता है कि पेचर बराने के लिए सब किया जा रहा हूं यह एक बात और निकल कर आ रही कि जो संतुष्ट है जो बात विवेक तनखा जी कह रहे हैं सिंदिया जी ने भी कहा कि ऐसी सरकार का कोई मतलब नहीं ताकि काम नहीं कर रही है अब मैं यह जानना चाहरा हूं कि अगर यह सुबगाहट चल रही हो किसाब मंत्री मंडल का विस्तार होना है अभी 28 तो है ही मौजूदा छे और आप एड़ कर सकते हैं तो अगर यह 6 एड़ हो गए उसके बात आपको लगता है कि असंतोष्ट हो जाएगा कि और बढ़ेगा क्योंकि 6 से तो संक्या लगबग दुगनी है तो शांत नहीं होगा दूशना क्या है देखिए अगर बागरिया जी आए थे इनका एक कमेंटी बने थी उसका एक केबिनिट जो मिनिस्टर है परफार्मेंस की इनकिया रिपोड ली वह हाई कमान तक पहुंची है और उसमें इते हुआ हुआ है जिनका परफा सब्सक्राइब इस तरह पर जो जानकारी है और उसमें इसकित्ती सचाहिए के दिविजे सिंग समर्धक मंत्री ज्यादा लबेटे में आ रहा है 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 ना साब उनका परफार्मेंस ही नहीं है वह भले इसको स्विगार करें अत्वा ना करें लेकिन वह तो एक हुगवा बना सब्सक्राइब इस तो मत्रदेश आसने वह बात कही है तो मैं आप से जानना चाहूंगा कि यह जो पूरा का पूरा पूरा पॉलिटिकल ड्रामा हुआ है ड्रामा हम इसलिए कि इसमें कुछ निकल कर नहीं आ रहा है सामने सब किरदार जो है वह दिखाई नहीं दे रहें कि कौन किस्ते एक दूसरे पर आरोग जरूर लग रहे हैं क्या लगता है यह मतलब एक लिटमस टेस्ट था कि कितने लोग इसमें से चूट सकते हैं अगर पद छे हैं और आप अगर बारा विधाय का आज ही खड़े हुएं डंडा लेके कि साब हमको मंतरी नहीं बनाया तो हम मैदान में आ जाएंगे तो यह क्या टेस्ट हो गया है क्या बीजेपी के लिए भविश्य में कि ठीक है कांग्रेस की बुड़िया मरी उसका कोई दिक्कत नहीं है मौद ने घर देख लिया देखिए माननी राम पांडे जी कह सकते हैं हमादा खुला लुक तंतर है पर जिस हिसाब से बियान इनकी नेता दे रहे हैं मुझे तो लगता है कि यह बागवत के पहले की चीतावनी है और उसके बाद भी अगर माननी है हाई कामांड और मुख्यमंतर जी नहीं चीहते तो इसके बाद इनके माननी है विधायकों को और करने को क्या रह जाएगा कि या तो हम पार्टी छोड़े या सदस्त्रा छोड़े या पिठते रहें दुछते रहें देखते रहें और माननी दिग्विजे सिंग जी वो केते हैं न वो गुरु घंटाल है अगर कमलाज जी मैनेजमेंट गुरु है तो वो गुरु घंटाल है जीता कौन इसमें आप बीजेवी की नजर में कौन जीता है मैनेजमेंट गुरु जीता है या गुरु घंटाल देखिए अभी तो खेल खतम तो हुआ ने अगर कमलनाज जी अपने बिना आवास किये बिना कमेंट्स दिये और निरंतर अपने बने रहते हैं तो निश्ची थी मैनेजमेंट गुरु जीता हुआ कहलाएगा कमलनाज जी ने खुद स्विगार किया पहले कि हमारे विधायकों को खरीदने की कोशिश की जा रही है उन्होंने ये तक कहा कि पैसे मिले तो ले लेना फोगट का पैसा है सवाल तो सुन दीजिए कितने पैसे मिल गए देखे जो ड्रामा वाली बात है वो भातियनता पार्टी दूसरों के अपर ठोप देती है और बातियनता पार्टी नहीं पूछा आपसे किया पूछ रहा हूं पहले इनकी पार्टी में ड्रामा चल रहा है पहले मैं आपसे जो सवाल पूछा उसका जवाब देदें फिर अपना वक्ता भी देदें हम अलग से पांच मिनिट का सेशन रख लेंगे उसमें आप खूब गाली नाली नहीं नहीं साथ ही चलने दो ना इनकी पार्टी में जो आप पहले इसका जवाब देदीजी और उसमें आप अपना कांग्रेस का लाग ल कमल नाज जी ये कह रहे हैं कि हमारे पास भी जैनकारी आई अई हमने विदायब कह दिया फोकट का पाइसा है मिले तो ले लेना ये उन्होंने कहा है यह जानना चाह रहा हूं कितना पायसा मिल गया है मैं तो मानता हूँ यह सब कुछ हो रहा है है घरिद फरोक्ट हो रही है लिए गलत है घ्रटाचार के लिए गलत है वЙमायत कर रहा है कि ले लेंड जी ब्रस्टाचार गलत है चाहे लिया जाए चाहे दिया जाए तो कमलाज जी गलत है और लेना दोनों कर देश के लिए जाना चाहता हूं कहां से आया जब मोदी जी कहते हैं अपने प्रदेशाच के खिलाव जो बात कहीं आया आपने प्रदेशाच कमलाज जी खिलाव जो बात कहीं है मैं उसके लिए आपको साथ मैं कह रहा हूं ब्रस्टाजार नहीं हो जाएए आप से यही सवाल 35 करोड रुपे देने की बात थी मुख्यमंदरी कह चुके हैं कि हाँ भई मिले तो ले लो भई तुम तो अब सवाल यह उठ रहा है क्या वाकई यह बीजेपी ने दिये हैं य सो करोल का था आरो अब फिर 35 पे आगया 25 पे आगया कोई वैश्विक मंदी का प्रहाज लक रहा है यह किसाब सो से आप 35 पे आगये और उसका भी पता नहीं चल रहा है कि इसने लिया नहीं लिया यह तो आप कही चुके हैं कि इनके भी मुख्यमंदरी गलत बुल रहा है व बज़स में कौन साही हो कौन गलत यह इन दोनों सही जवाब लिया जाए हम क्या बोले भारती जनत वारती आपसे आप आरो डगर रहे नहीं हमारे यह नहीं हमारे माननी क्या नामे यह शिवराजी की बोले हम दिली आ जा रहे हैं कि यह जो भी कह रहे हैं यह मानने कमलनाथ वीच के आरोप प्रत्रूप हैं या उसके बारे में मैं उसके पैण तूरर चाह door किया पैसों का लेंडेन हो नहीं पाया या हो गया है, कि야 इस्तिति है और वहां विधाये को कुछ नहीं लगा वो सब खाली आत लोटा है तो बोला है यदि दिक्रेशिंग ने बोला है यदि नहीं गर्दल कलत बोला है तो तो करेंगे करेंगे दोनों कभी नहीं करेंगे क्योंकि दिक्वेशिंगी ने सक्क्रोड बोला था जो सौदर बोला था अब यह चेले चपाटे ऐसे वरासी उन्हें रूतम इश्रा बहुता पहले बहुत की अगात सो करोड़ की थी इसलिए बहुत ने सोगड़ बोला था उन्होंने बहुत साथे रहे थे अच्छेले चपाटे हैं लाची से बैदीस करोड़ों के बीच में इसका मतलब यह हुआ कि कांग्रेस के विधायक बिख सकते हैं अरे प्रदान मंत्री बिख सकता है हमारे देश में अब प्रदान मंत्री को खरी लिए गया है आप को पता है पच्छा अपना पाक्षराट नहीं पड़े जी ने बिदन यह है आशे कि अपन किसी बात को जोर से कहेंगे तो भी वह चीज आएगी और जीरे से कहेंगे तो भी चीज आएगी आप तोड़ा सा एक चर्चा को सामय कि समझें बहुत अगर महन जी जिए इस आप प्रदेना है नरुत अपने जानकारी ने प्रदेशन देशन ने जानकारी है उन्येटा प्रतिवाश्य गोपाल घरगाफ को जी तो भी जोर से कोई अगर के सकता अगर दूप से पार्टी की और से अब पार्टी में तो तौम लोग होते हैं अब इन दोनों ने कर कहा है और अपने अच्छा उन सबसे बड़ी बात आप से जानना चाहूंगा क्या कुछ विधायकों की भी महत्वा कांचा है कि सवा साल से जो है वो इदर उदर धके खा रहे हैं मंत्री बनने का लाली पाप जरूर मिल्टी आगया है कांग्रेस सरकार दोरा पर वो बनाया नहीं जा रहा तो किया यह उसी की परिणिती है कि ड्रामे में सबके सब शामिल है देखिए मंत्री बनाया नहीं चेर्में बन सामार नें चिंता करें नहीं करें तो फिर जो होगा सामने आएगा आज तीन मंतरियों की बैठाक अलग से हुई है और वो तीनों सिंदिया समर्तक हैं तुलसी राम सिलावट हो या तोमर हो या फिर जिसको कहें गोविन राजपूत हो अब ये तीनों मिलकर क्या डिसाइड कर रहे हैं और तब जबकि ये जो सामाने बैठाक थी उनमें नहीं पहुंचे हैं ये लोग और जस तरीके से सरकार का पक्षाना चाहिए था तो उसमें इनकी तरफ से कोई बयान नहीं आया अभी था तो क्या सिंदिया कुट भी इस समय जिसको कहें बैती गंगा में हाथ दो आया है या मज़े ले रहा है सरकार के देखिए सिंदिया जी को कांग्रेस अगर टिकेट ने दे तो रिसल्ट आप देख लीजिएगा बढ़िया बात कहिए एक ही वाक्य में पूरी इसको कहें डिसकुशन का नतीजा सामने हैं कि सिंदिया जी ये वो फैक्टर है जो कांग एक जूटता दिखाती है क्योंकि महत्पूर्ण ये भी हो जाता है कि निचले इस तरका कारेकरता हो कांग्रेस के नेता हूं सबके सब परेशान हैं सवा साल में किसी को कुछ नहीं मिला और जैसे 15 साल वो बीजेपी में अंदुलन कर रहे थे वैसी ही हालत उनकी अभी है निम्स अबजरोर के खास कारेकर मेशेश में नहीं लेकिने आप विवाक ख़वरें दर जारी रहेंगे आप देखते रहें निम्स अबजरोर यानि सिर्प ख़वार